आननलो प्रतिदिन के जीवन का में स्वागते यहां आने के लिए धन्यवाद यदि आप आश्चेरे करतें कि प्रभू की आपके लिए इच्छा क्या है तो आप अकेली नहीं इफी सियो दो दस हमें बताता है कि परमीश्वन ने आपकी स्रिष्टी की है और आपके लिए अच्छी योजना बना कर रखी है परन्तो आप कैसे जानेंगे कि वो योजना क्या है आज हमारा सौभाग ये के हमारे सार लौरन कनिंगहेम यूथ वितमिश्वन के फाउंडर हैं वे चर्चा करेंगे कि हमारे जीवन में प्रभू योजना हम कैसे समझ सकें लौरन कनिंगहेम यूथ वितमिश्वन के संस्थापक है ये विश्व भर की सेवकाई 1960 में शुरू हुई और मसी का संदेश लेकर हर देश में पहुचती है वो चार सामर्थी किताबों के लेखते और हर वश तीस से अधिक देशों में प्रचार करते हैं पूरे देश बदल जाएंगे हम बहुती सामर्थी बदलाव देखने वाले हैं आपके साथ रहना पसंद है जोईस हम लोगों की जीवन में रभू की योजना के बारे में हम चर्चा करना चाहते हैं आप सच में विश्वास करते हैं कि सब के पास परमेश्वर द्वारा निश्चित मंजिल है हाँ निश्चे ही परमेश्वर ने हमारे जीवन में वो अद्भूत देश दिया है भजन सहिता 149 में शुरू में वो कहता है कि तु भयानक और अद्भूत रूप से रचा गया और वो हमें गर्ब में रच रहा था और तब उसने हमें केवल वर्दान ही नहीं बुलाहट भी दी है वो वर्दान और बुलाहट अटल है इसलिए वो हमारे पास है मैं जानता हूँ कि 13 साल उम्र में मैं प्रात्ना कर रहा था और परमेश्वर ने मुझसे कहा कि मुझे सब लोगों को प्रचार करने के लिए पूरे संसार में जाना होगा मैंने उस राद अपनी मा के पास में जाकर कहा जानती हूँ प्रभू मुझे प्रचार के लिए बुला रहा है मा उसने कहा बहुती अच्छी बात है अगले दिन वो मुझे बाहर लेगी और उसने मेरे लिए नए जूते खरीदे और उसने कहा पहन लो बाइबल कहती कि सुसमाचा सुनाने वाले के पैर सुहावने है पिता जी हमेशा कहीं न कहीं प्रचार करते थे परन्तु बाद में उन्होंने मुझे साहता दी जानते हो लॉरेन मैं सोच्तियों कि बहुत से लोग अपना लक्ष पूरा नहीं करते क्योंकि वे बस अपने आपको तुच्छ समझते हैं आज हमारे समाज में आसुरक्षतिता की भावना ज्यादा है निश्चे ही ये स्त्री और पुरुषों जवान और बुड़ों पर हमला करती है परन्तु में सोच्तियों की खास रूप से महिलाएं अपने बारे में बुरा महसूस करती हैं और खुद को तुच्छ समझती हैं मैं जानती हो आपने अद्भुत किताब लिखेर शीर्शक है वाई नॉट विमेन क्या प्रभु स्त्री का उप्योग कर सकता है आपने उस में स्त्री के इतिहास के विशे में अधिक बताया है कि आप हमें इतिहास में स्त्री के विशे चोटी जानकारी दे सकते हैं और क्यों हमेशा ऐसा लगता है कि उन्हें पुरुशों से कम महसूस कराया जाता है और ये कि उन्हें जो करना चाहिए उसे वे क्यों नहीं कर सकती है जोईस ये तो इतिहास के विश्य में दुख की बात है कि आज भी हम ये कहावत कहते जाते हैं आप उनके साथ नहीं रह सकते उनके बिना नहीं रह सकते यह सच में यूनानी विद्वान के द्वारा शुरू हुआ उन्होंने ये शब्द ऐसे ही कहें और फिर रोमी लोगों ने उसे ले लिया और उन्होंने इसे एक पीडी से दूसरी पीडी तक पहुँचाया क्योंकि जूस यूनानीयों का इश्वर जब मनुष्यों पर बहुत इक्रोधित हुआ तो उसने पैंडोरा बना दिया और उसने उस्त्री को बनाया कि इस संसार में वो बुराई ला सकें फिर परमेश्वर का वचन हमें बताता है कि आदी में परमेश्वर ने अपने ही स्वरूप और समामता के अनुसार स्त्री और पुरुष को उसने बनाया था ऐसे बनाया तो फिर हम परमेश्वर के स्वरूप में बने हैं और अक्सर पुरुष कहेंगी कि हाँ पुरुष पहले बनाए गए है और वो बात सही है परंतु याद रखे कि मेंडग पुरुषों के पहले बने है और इसलिए ये न सोचे कि क्रम ही किसी भी बात का कारण होता है परंतु वह क्या है कि परमेश्वर ने हमें बनाया कि हम एक समान हो और वहीं बाइबल का सच है य हाँ पर सारा मुल्य सही होता है बाकी सब जग़ तो बस एक विचार है सही का और जानते जब आदम ने हववा को बनाया उसने आदम की एक पसली ली और मैं हमेशे कहना पसंद करती हूं कि उसने उसे आदम की पसली से निकाला ताकि वो उसके साथ रहे उसके पैरों में नहीं कि वो आज बी एसे भी हिससे हैं जास्तरी के साथ जानवरोक सा विवार होता है ये सच में वापिस यूनानी लोगों के सास laugh जाता है और जिस रिटि से उन्हुनें स्टरी को देखा प्लेटोश शुरू करके और सौकर्टीस से अरिस्टार्टल तक हम देखते हैं अरिस्टार्टल ने सिकंदर महान को प्रशिक्षित किया था और वो समलेंगिक था जैसे आफस्री के विश्य में उनके दृष्टिकोन देखना शुरू करते हैं उन्हें कहा जाता था अरिस्टार्टल ने सब यूमन कहा हैं बस जानवर से थोड़ा सा उपर उस पूरी परंपरा में हम कहते हैं हाँ ये तो लोगतंत्र का नमस्तान है हाँ ये तो पुर्ष्ण के लिए था केवल आजाद ही कोई गुलाम नहीं और कोई नहीं निश्चे इस्त्रीया या बच्चे नहीं इसलिए वे हमेशा कानुन बनाते केवल पत्नी बच्चे और गुलाम के लिए पत्नी बच्चे और गुलाम उन्हें जिम्मेदारी दी गई, उन्हें बताया गया कि वे क्या नहीं कर सकते, पुर्षों को कभी नहीं कहा गया, कभी ये नहीं बताया कि पती या पिता को क्या करना है, जब तक कि पालुस ना आया, उसने वो सब तोड़ दिया, परंतु रोमी लोगों ने यूनानी देवी कि मध्य युग में मसियत थंडी होना शुरू हो गई थी, फिर आप वहीं विचार धारा लेना शुरू करते हैं, आप इसे मध्यपूर्वे में हर जगा देखते हैं, क्योंकि एक स्त्री सबसे पहली एक लड़की पैदा होती है, यदि वो लड़की लड़की पैदा हो जा लोगतंत्र के रूप में वह हमें बता सकता है कि हर समाज में कितनी स्त्रीया होनी चाहिए थी, लगभग सौ करोड़ से भी अधिक गायब है, क्योंकि जैसे कि चीन में वे बच्चे की हत्या करते हैं, क्योंकि वो लड़की है, या किसी कारण मुक अगरप्रात करते हैं, सं शैतान स्त्री पर इतना जादा क्रोधित हुआ, क्योंकि वहा जिसे जन्म देने वाली थी, जिसके द्वारा उसका सिर निश्चही कुछला जाना ही का, तो वो हमेशा स्री और बच्चों से लड़ते रहता है, और आप देखेंगे कि राजा हेरोदेश ने बच्चों की हत् बिल्कुल सही हुगा, इस कारण तो शैतान पुरिश सय अधिक के विरुद में युद्ध करते आया है, पुरिशों सय अधिक स्त्रीयों से, मैं नहीं सोचते कि हम सच में कई बार जानते कि शैतान स्त्री ते कितनी नफरत करता है, और उसने कैसी सजना बनाए और काम किया ह जैसे किमानों आप कह रहे हैं चाहे वो युनानी दंत कथा के विशे हम सोचे कि शायद इसका आज हम पर कोई भी असर नहीं डालता परंतु इसने सच में हमारी परंपर में काम किया है और हमारे अंदर ऐसे बहुत से विचार डाले हैं जिसके विशे हम कई बार नहीं जानते कि ये सच में हमारे अंदर है ये कई बार अंजान रूप में होता है ये अंजान रूप में हो परंतु ये परंपरदवारा आता है बार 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 आता है स्रीका मुल्य नौकरी के साथ में निस्चित किया जाता है एक ही काम के लिए बावजुद उन्हें पुरुष के तु आप तो जानते हैं निश्चे ही मैं एक स्त्री हूँ आप देखी सकते हैं धन्यवाद परमेश्वर ने मुझे सुसमाचार प्रचार के लिए बुलाया और मैं तीस वर्षों से बेदिक समय तक शिक्षा देती आरीयों और अब मेरी सेवकाई पूरे संसार में हैं तेरा देशों में मेरे ओफिसस हैं और मुझे याद है जब मैंने पहली बार होम बाइबल स्टेडी में शिक्षा देना शुरू किया मैं कई हफ्तों तक शिक्षा देती रही और मैं प्रभू के साथ आनन्द में थी खाना पकाती और अद्वत काम करती फिर एक धरमे कगुए ने कहा कि तुम उसे नहीं कर सकती तुम एक स्ट्री हो मैं बस प्रभू के आग्या माने की कोशिश कर रहे थी और वही कर रहे थी जो मुझे लग रहा था कि वो चाहता है आज के दिन तक हर बार जब कोई मेरा इंटर्व्यू लेना चाहता है मैं कहती हूं कि लगब 85 प्रत करता है या नहीं करता है ये था परंतु परमेश्वन ने मुझे उनके जीवन में सहभागी होने दिया मैं 1967 में न्यूजिलन्ड में एक घर में था और मैं वहां एक हफ्ते तक उपवास और प्रात्ना में था मैं वहां प्रॉफेट्स चेंबर में था अप्याकर उस महिला से कह दे की कि देशों में जाकर शिक्षा दें तो मैं उपर गया और वो ग्रेहनी थी और वो अपनी कलीसिया के संडे स्कूल में भी उन्दियमों के कारण नहीं पड़ा पाती मैंने कहां क्या आपके प्रेशों में जाने की बुलाहट है उसने कहां अपने घर में 14 वर्षों तक प्रश्ण लिया और 14 नोटबुक संदेश से भरी वी थी और जॉय डॉसन उस वर्ष सेवगाई में आ गई और मैंने उन्हें नियोता दिया वो अपने पहली वर्ष में से गई अब उनकी शिक्षा पुरे संसार में विख्यात है वो सिखाती है टेलिवीजिन रेडियो पर और किताबों और हर तरीके से तो मुझे कहीं स्थ्रियों के सवा करने का सब्हाग मिलया क्योंगि मेरी मा परमेश्र की मह Visharak शिक्षिक ती मैं पास्टर चो की कलीसिया में प्रचार कर रहा था और उन्होंने मुझे ये कहानी बतानी की अनुमती दी जो मैंने किताब में लिखी है उन्होंने मुझे से कहा कि 1971 में पास के बलव 6,000 लोग थें और जब मैं पिछली बार गया तब उनके पास 7,000,000 सदस्थे थे पर उन्हों पतनीकी मां अर्ठात मिसास अच्छी शिक्षी का और प्रचारक है। मुझे रितिरी वाया, उन्होंनेसा अनुमतिं कि उन्हें मंच पर जाने दुए तो मैंने कहा हुँ, मांश पर जाने दीजिए। और तब वो तो अपनी सिवकाई शुरू कर रहे थे और मैंने कहा कि मा को आने दे प्रचार करने दे और प्रचार खत्म होने के बाद में मैडम चो को दे और उन्होंने ऐसा किया और वो आजाद होने लग गए जिए प्रचली वार वहाँ पर गया था तो उनके पास में लाखों लोग थे उन्होंने कहा जानते हो मेरे पास 49,000 पास्टर है और उन में से 49,000 स्त्रियां है उन्होंने कहा परमेश्वर ने मुझे संसार में सबसे बड़ी कलीस्या दी क्योंकि मैंने स्त्रियों को आज़ाद किया वैस तोस्ता हूं कि ये सच है वाई वहम के साथ में और सब सेवकाई के साथ में यदि अगवे के वल्स्त्रियों को आज़ाद कर दे ताकि प्रभूने उन्हें जो वरदान और बुलाट दियों सेवे कर सकें हम कैसे उपर नियायात्मक रूप में कहें वो तो वो सेवकाई देता है और कहें नहीं वो नहीं कर सकती है क्योंकि हमारे सहकर्मियों में से 50% हम उन्हें कैसे जाने दे ये तो हसने वाली बात है हम इसकी विशे कुछी मिनुटों में चर्चा करेंगे पर तो अब हम एक ब्रेक लेंगे क्या आप विश्वास करते कि सब के पास पूरा करने के लिए एक लक्ष होता है हम सड़कों पर कैमरा लेकर गए ताकि जाने की लोग क्या सोचते हैं और हम वापस आने पर उनके उत्त कर देंगे इसलिए आप चले नहीं जाएंगे अक्सर लोग अपने लक्ष के विशे में बहुत इगड़बड़ी में होते हैं कुछ निश्चित नहीं होते कि उनके पास लक्ष है या नहीं जबकि दूसरे विश्वास करते कि लक्ष के बिना आप उससे पूरा नहीं कर सकत इस विशे पस्त्रियों की विचार सुने के लिए हमने कैस्त्रियों से बाते की मैंने कभी नहीं सोचा कि मेरा कोई लक्ष होगा मैं हमेशे सोचती आई कि मैं आजादी से सोचने वाली हूँ पर अंतु मैं सोचती हूँ कि ये सब किसी कारण से होता है और जो बाते मैं करती आई हूँ वो दिखाता है कि कोई लक्ष नहीं मन्जिल रखना सबसे महत्पूर्ण है क्योंकि लक्षी होना जरूरी है मन्जिल को लक्ष के रूप में देखती है और उसके लिए कुछ करती हूँ ये सच मुछ दिल्चस्प परश्ण है और मुझे ये कहना ही चाहिए कि मैं निश्य महसूस करती हूँ कि मैं उस बात की और बढ़ रही हूँ मन्जिल तो अपने अंदर जाना है कि आप किसी और बढ़ रहे हैं और मानो ऐसा किसी भी तरीके से नहीं हो सकता है विश्वास है कि हमेशा पर्याय है आप अपना मार्ग सदा चुन सकते हैं मैं नहीं सोचती कि इन बातों को मेरी लिए करवाने या नहीं करने के लिए पर्मेश्वर किसी भूमी को आपको निभाता है यदि मेरे जीवन में पर्मेश्वर नहीं है तो ये सबसे अंधकार का समय है मेरे पास सच में जीने के लिए या देखने के लिए कुछ भी नहीं है प्रति दिन क्या करना चाहिए उसमें मेरे अगवाई करता है वो मेरे और मेरे पारवारिक जिवन का बड़ा भाग मैं नहीं जानती कि यदि मैं लक्षे में विश्वात करूँ मैं जानती हूँ कि प्रभू मार्ग दर्शन करते हैं परन्तु मैं सोचती हूँ कि मैं जो चुनाव करती हूँ उसे मैं बदल सकती हूँ मैं नहीं जानती कि मैं इसे क्या कहूँ ये मन्जिल है या वहम है मैं निश्च नहीं जानती कि मेरी एक मन्जिल है परंतु मैं सोचती हूँ कि मेरा एक उदेश है परंतु मैंने सोचती कि ये मंजिल को दर्शाने वाली बात है मैं सोचती हूँ कि वो अलग है इन अलग-अलग व्यू से ये तो निश्चई सपश्चा की बहुत से लोग अलग-अलग सोचते हैं उन में से कुछ के साथ मैं सहमत हूँ और कुछ के साथ नहीं हूँ, मैं निश्चे विश्वास करती हूँ कि हमारी मंजिल है और मेरा विश्वास है कि प्रभू ने वो मंजिल हमारे अंदर रखी है और उसने पहले से ही उसके लिए मार्ग बनाया है, उस बातों का परिनाम क् और अलग रूप में देखते हैं और उनका अलग दुश्ची कौन होता है हम भी उन्हें अलग रूप में बाढ़ते हैं परंतु परमेश्वर के साथ हमारे संबंद पर ये आधारित होता है आपकी मंजिल प्रभु में खुली जाती है जैसे आप ये शु के साथ अपना पहला संबंद शुरू करते हैं तो आपको परमेश्वर के परिवार में लाता है तब आपकी मंजिल आपके सामने खुलना शुरू होती है वो उसे बहुती व्यक्तिगत रूप में आगे बढ़ा है निखी एक मसीही हो ना मेरे लिए मानो सबसे ज्यादा उत्साहा जनक बात है परमेश्वर ने 13 साल की उम्र में मुझसे बाते की मैं उस समय केवल इतना ही जानता था कि मैं संसार के हर देश में जाऊंगा और मैं हर देश में गया केवल कुछी लोगों ने वह किया है और जैसे हम उसकी आग्या मानते है उसने हमारे अंदर कुछ खाते रखी है कुछ लोग सच में अकाउंट्स बनाने के लिए आगे बढ़ते हैं और संख्या सही उन्हें बहुत ज़्यादा प्रेम होता है ये बिल्कुल सही मुझे संसार में ये पसंद है परमेश्वर की इच्छा मानना मेरे लिए मुश्किल काम नहीं है परंतु मनिश कई बार उससे नही करने के कारण दूसरों पर सिमाय रखते हैं और उनने ऐसा नहीं करना है। और फिर परमेश्वर आया और उससे बाते करने लगा और फिर उसने सर्प से कहा कि स्त्री का बीज तेरे सिर को कुछ लेगा सामानी रूप में तुझ से तेरा अधिकार लेगा स्त्री का बीज तुझ से तेरा अधिकार लेगा हम जानते हैं कि वो बीज जीशु मसी है जो हमा करता रहा कि परमिश्वर की वच्चन से संबंदित बातों में उन्हें चुप बैठा कर रखे। ये मुझे आश्चरी चकित करता है कि आज भी वो गलत सोच कैसे हमारे समाज पर अपना असर डालती है। ये पहले जैसे तो नहीं ये परंतों मैं सोचती हूँ कि बहुत से लो सिर्फ मेरी आवाज सुनते और यदि आप मेरी और नहीं देख से तो कई बार मेरी आवाज को पुर्शों की आवाज समझी जाती क्योंकि वो बहुत ही गहरी और भरी थी। हम शिकागो में एक कलिसिया में सेवकाय करने गए और वहां एक कवेक्ती आया। उसने आप मुझ पर शे माइने पहले प्रचार करते सुना और फिरांत में मने जान लिया कि यह आप एक स्त्री हैं और आपकी शिक्षा ने मेरी जीवन को बदल दिया और इस बात कंकारी में नहीं कर सकता कि परमीश और आपका उपयोग कर रहा है। परुठ मैं सोचता हूँ कि आप कम पूर्श पाते हैं और धारन के कली से कांँ करने के लिए क्योंकि हम परम्परा के अनुसार सोचते है। कि हमें उत्तम होना चाहिए और हम जानते हैं कि हम नहीं है ये सच में मुश्किल है देखिए ये बहुत ही मुश्किल है ये तो उत्पत्ति अध्यातीन में शुरू होता है जहां पर परमेश्व ने सुझावनी दिया था कि मैं चाहता हूँ कि हमें बताय की पतन के कारण क्या और ये कि शैतान सच्छी और पुरुष के संबंद पर हमला करेगा कि संबंद में और सिवकाई पर भी हम यहाँ पर लक्ष के बारे में चर्चा करने के लिए आया है परिवार के विशे में नहीं परन्तु उस लक्ष में पुरुष को एक सहायक दी गई है ये बाइबल बताती है वो शब्द एजेर है इबरानियों में ये शब्द तो बाइबल में 30 बार आया है सहायक का 15 बार अर्थ है परमेश्वर मेरा सहायक हो जानते है एबिनेजर मेरा सहायक हो 15 बार ये परमेश्वर के सहायता मांगना है पांच बार ये एक देश को अपने से बड़े देश से मदद मांगने के विश्य में है यदि आप स्कूल में हैं आपको मारा जाता है तो आप छोटे भाई को मदद के लिए नहीं बलाते हैं और तो बीज बार ये हमें बताता है कि बड़ा छोटे की सहता करता है परंतु इसमें हम सोचते हैं कि हाँ मेरा ये व्यक्तिगत गुलाम है मेरा सहायक है और सच में देखा जाए तो वो शब्द एजेर उस एक जगह पर इसके पहले एक शब्द रखा गया है जो कहता है कि वे एक सम्मान है आमने सामने व्यक्ति सिव्यक्ति हमें एक साथ सहभागी होना है हमें एक के उपर एक नहीं परंतु एक सम्मान होना है जब पॉलूस फीबी से बाते करता है और रोम में फीबी के विशेब बताता है रोमियो अध्याय सोलह में वो कहता है कि वो एक डायकोनास है और सब जगह पर हम इसे देखते हैं कि इसका अनुवाद किया गया है और वो तो सेंक्रिया की कलीसिया में सेवी का थी जब कभी ये पुरुष से जुड़ा होता है तो वे सेवक शब्द उपयोग करते हैं परन्तु यहाँ पर उन्होंने सेवी का शब्द रखा है वो कलीसिया की सेवी का थी यहाँ है स्वामी प्रभु अग्वा सच में तो जोसिफिस ने इसे 20 बार कैसर के लिए उपयोग किया है एक बार वो कहता है कि वो पूरे संसार के लिए प्रोस्टाटस है वो शब्द सहायक का उपयोग नहीं कर रहा ने तो उसे मार दिया जाता परन्तु देखिए वो समयल के समान ही सेवकाई थी उसने सच में हमें बाइबल का एक भाग दे दिया है यदि आप न्याईयों में देखिया अध्याचार में हम देखते हैं कि ये सब उसके द्वारा बाइबल में पवित्र आत्मा से आता है यदि आप चाहें तो आठ सो चाहते हैं तो बहुत आस तो पर्मीश्वर ने हमेशा स्त्री का उप्योग किया है और उनका उप्योग हमेशा करता रहेगा है और करेगा ही।